नमस्कार दोस्तों, I P L दो हज़ार बीस में तीन खिलाड़ी जो किंग्स इलेवन पंजाब के अश्विन की जगह कप्तान बन सकते हैं। दोस्तों वो कौन से खिलाड़ी हैं उसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी बताऊंगा, लेकिन आप चाहते हो कि I P L दो हज़ार बीस में किंग्स इलेवन पंजाब चैंपियन बने तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब दोस्तों बात करते हैं कि आर अश्विन अब दिल्ली कैपिटल्स के साथ जुड़ गए हैं। बता दें कि किंग्स इलेवन पंजाब की दो सीजन तक कप्तानी करने के बाद अश्विन ने फ्रेंचाइजी को छोड़ दिया है। अश्विन के किंग्स इलेवन पंजाब टीम को छोड़ने के बाद सबसे बड़ा सवाल यह है कि वह कौन सा खिलाड़ी होगा जब किंग्स इलेवन पंजाब टीम का कप्तान बनेगा। हम यहां कुछ खिलाड़ियों के नाम गिनाने जा रहे हैं जो अश्विन की जगह कप्तानी संभाल सकते हैं। तो दोस्तों पहले है Kl Rahul. Kings eleven Punjab team के कप्तान बनने के लिए सबसे बड़ी उम्मीदवार है Kl Rahul. बता दें कि Kl Rahul I P L में पंजाब के लिए वह टीम में ओपनिंग बल्लेबाज की भूमिका निभाते हैं। Kl Rahul ने पिछले दो सीजन में जमकर रन बरसाए थे। Kl Rahul के पास कप्तान के रूप में भले ही अनुभव नहीं हो, पर बतौर बल्लेबाज वह सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी है। दूसरे खिलाड़ी है Aaron Finch. ऑस्ट्रेलिया के Aaron Finch अगर पंजाब टीम का हिस्सा बनते हैं तो वह कप्तान भी बन सकते हैं। गौरतलब है कि ऑस्ट्रेलिया के दिग्गज सलामी बल्लेबाज Aaron Finch ने विश्व कप दो हज़ार उन्नीस के चलते I P L के पिछले सीजन में भाग नहीं लिया था। Aaron Finch दो हज़ार अठारह में किंग्स इलेवन पंजाब टीम का हिस्सा थे। उन्हें छह पॉइंट दो करोड़ में खरीदा था। इस हिसाब से किंग्स इलेवन पंजाब उनकी वापसी करना चाहेगी। तीसरे खिलाड़ी है Eoin Morgan. Morgan I P L के पिछले दो सीजन से इस लीग का हिस्सा नहीं है, पर हाल ही में इंग्लैंड को पहला वनडे विश्व कप दिलाने के बाद इस खिलाड़ी की चर्चा हो रही है। ऐसे में मॉर्गन पर I P L में कई टीम दाव लगा सकती है। माना जा रहा है कि किंग्स इलेवन पंजाब अगर उन पर दाव लगाती है तो Eoin Morgan को कप्तान भी बना सकती है। दोस्तों किंग्स इलेवन पंजाब को कप्तान की जरूरत है, इसीलिए Eoin Morgan को खरीद सकती है I P L दो हज़ार बीस के ऑक्शन में। तो दोस्तों ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकॉन को भी दबा देना, क्योंकि मैं ऐसी क्रिकेट जगत की खबरें लेकर आता रहूँगा।